ये एक मेडल है। नहीं तो फिर क्या है ये? क्या है ये? इनफैक्ट आपको बोलना स्टार्ट करना है। कैसे? कि जब आप यहाँ पे कीबोर्ड मैन्युफैक्चर कि छह महीने बाद ये जो पानी क्रिकेट में बैटिंग कर रहे होते हैं, चौके छक्के मारने के चक्कर में आउट भी हो जाते हैं। दोस्तों, मेरे सामने अभी एक वाटर बॉटल रखी हुई है, जैसे कि आप सभी देख सकते हैं, ये एक वाटर बॉटल है, पानी पीते हैं हम। और जितनी भी हमारे खाने पीने की चीज़ें होती हैं उनकी एक एक्सपायरी डेट होती है। जैसे कि अगर मैं इसकी एक्सपायरी देखूं तो लिखा हुआ है कि best before six months from the date of manufacture, कि छः महीने बाद ये जो पानी है इसके अंदर वो बेकार हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा और ये काम की नहीं बचेगी, है ना। छः महीने के अंदर अंदर मैं इसको इस्तेमाल कर सकता हूँ, यूज़ कर सकता हूँ, और उसके बाद ये इस्तेमाल लायक नहीं रहेगी। यही होती है लॉजिक हर चीज़ में, खाने पीने की जितनी भी चीज़ें होती हैं उनके साथ यही होता है। ठीक इसी तरह होता है हमारे माइंड के साथ भी। spoken english के अंदर हमें क्या करना होता है, हमें नए नए वर्ड सीखने होते हैं, नए नए phrases सीखने होते हैं जिनका हम इस्तेमाल कर सकें। वो phrases कहाँ से सीखने होते हैं? हमारे आसपास जो भी लोग वर्ड्स बोल रहे होते हैं, स्पीकिंग कर रहे होते हैं, english में बातें कर रहे होते हैं, वेब सीरीज़ देखते हैं हम। आजकल वेब सीरीज़ का ज़माना है, वहाँ english को काफ़ी तरजीह दी जाती है, काफ़ी प्रेफरेंस दी जाती है, जहाँ पे english में बोले जाते हैं कुछ छोटे छोटे phrases हम सुनते भी, ध्यान भी जाता है हमारा, ध्यान भी जाता है, लेकिन हम भूल जाते हैं, हम भूल जाते हैं। इसी तरह से हम सोशल मीडिया बहुत चलाते हैं, हम Instagram चलाते हैं, हम फेसबुक चलाते हैं, हम YouTube देखते हैं, और वहाँ पे हमारे जो फेवरेट यूट्यूबर्स हैं, जो हमारे फेवरेट कंटेंट क्रिएटर्स हैं, वो english के कई वर्ड्स बोलते हैं जो हम पकड़ भी लेते हैं, हमें समझ में भी आ जाते हैं कि हाँ इसका मतलब क्या हो रहा है, लेकिन हम भूल जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? ऐसा क्यों होता है? कभी सोचा आपने? मैं बताता हूँ आपको। ये वाटर बॉटल जो है, इस वाटर बॉटल को अगर हम छः महीने बाद इस्तेमाल करना चाहें तो नहीं कर सकते, ये बेकार हो जाएगी, बर्बाद हो जाएगी। तो इसका तरीका क्या है कि मैं इसका इसका जो मैंने पैसे खर्च किए हैं वो वसूल लूँ। उसका तरीका ये होगा कि मैं इसका जो पानी है वो छः महीने के अंदर अंदर पी लूँ, तब तो ये वसूल हो जाएगी। अगर हम यही चीज़ हमारे spoken english के कॉन्सेप्ट में भी अप्लाई कर दें कि जो वर्ड्स हम सीख रहे हैं, जो हमने सेंटेंसेस नए नए सुने हैं, वेब सीरीज़ में सुने हैं, कहीं पर पढ़े हैं, Instagram पे पढ़े हैं, हमारा फेवरेट यूट्यूबर वो वर्ड बोलता है, उसकी भी एक एक्सपायरी होती है, उसकी भी एक एक्सपायरी डेट होती है। वो कौन सी होती है? शायद हम उसे एक हफ्ते तक याद रख पाएँ, दस दिन बाद वो एक्सपायर हो जाए, हमारे माइंड से निकल जाएगी, बीस दिन बाद, तीस दिन बाद। आप अगर बहुत बड़े हैवी ड्राइवर हो तो ज़्यादा ज़्यादा एक महीने तक आप याद रख सकते हो, है ना, उसके बाद आप भूल जाओगे। लेकिन एक्सपायरी डेट उन वर्ड्स की, उन phrases की ज़रूर होती है। लेकिन वो एक्सपायरी डेट कब ख़त्म हो जाएगी, कब आप उसको इस्तेमाल कर लोगे? अरे मेरे मुंह से ही तो निकला इस्तेमाल करोगे। जब आप उन्हें इस्तेमाल कर लोगे, जितनी बार इस्तेमाल कर लोगे उसकी एक्सपायरी डेट बढ़ती चली जाएगी। फिर आप एक महीने से ज़्यादा उसका इस्तेमाल कर सकते हो, दो महीने तक नहीं भूल पाओगे, तीन महीने तक नहीं भूल पाओगे। और जैसे जैसे आप जितना जितना मल्टीपल टाइम्स उस वर्ड को, उस फ्रेज को, उस सेंटेंस को इस्तेमाल करोगे, आप उसे लॉन्ग टर्म तक याद कर पाओगे।
इसकी तो फिर भी एक्सपायरी डेट है, छह महीने बाद ये बेकार हो जाएगी एकदम। लेकिन वो जो वर्ड्स होंगे, जो आप नए वर्ड सीख रहे हो, उन्हें अगर आप इस्तेमाल करने लगो अपनी डेली लाइफ में, उनकी एक्सपायरी डेट हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। बिल्कुल इसी तरह जैसे कि कोई चावल होता है, कोई दाल होती है, कोई मूंगफली होती है, उनकी कोई एक्सपायरी डेट नहीं होती दोस्तों। तो आपको डिसाइड करना है कि आपको पानी बनना है या फिर आपको मूंगफली बनना है। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मुझे यह बताओ कि आपके JEE के एग्जाम की प्रिपरेशन कैसे चल रही है। जो मई में JEE का एग्जाम होने वाला था वो तो पोस्टपोन हो चुका है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है JEE को क्रैक करने के लिए कि आपने रिवीजन कैसे कर रखी है, आपने खुद को टेस्ट करके देखा हुआ है कि नहीं देखा हुआ है। कोई भी कंपेटिटिव एग्जाम हो उसके लिए यही इंपॉर्टेंट होता है। चाहे आप कितनी रीडिंग कर लो, कितनी स्टडी कर लो, कितने कॉन्सेप्ट क्लियर कर लो, लेकिन जब तक आपने खुद को टेस्ट करके नहीं देखा हुआ है, खुद को एनालाइज नहीं किया हुआ है कि कहां गलती कर रहे हो, कहां फॉल कर रहे हो, कहां लाई कर रहे हो, तब तक कोई फायदा नहीं है, क्योंकि एग्जाम डे के लिए आप प्रिपेयर हो ही नहीं। तो अब घर बैठे कैसे हम रिवीजन करें, कैसे हम अपने मॉक्स दें, क्योंकि इंस्टीट्यूट्स तो बंद है, हर जगह लॉकडाउन लगा हुआ है। तो कोई तरीका है क्या जिससे आप घर बैठे रिवीजन कर सको? एक बहुत जबरदस्त तरीका बता रहा हूं, ध्यान से सुन लो। आपको क्या करना है, Amazon Academy app पे जाना है, वहां पे आपको चैप्टर वाइज मॉक्स मिल जाएंगे, फुल मॉक्स मिल जाएंगे, फुल टेस्ट सीरीज जिसे बोल सकते हैं वो मिल जाएंगे। चैप्टर वाइज का मतलब क्या हुआ कि भाई चैप्टर के अकॉर्डिंग आप अपने मॉक्स दे सकते हो। सबसे अच्छी चीज जो मुझे इसकी ये लगी कि आप अपने चैप्टर वाइज खुद को एनालाइज करके देख सकते हो, भाई मेरे ये चैप्टर कमजोर है, ये मेरा स्ट्रांग है, इस तरह से आप वहां देख सकते हो। इस ऐप पे आप ऑल इंडियन मॉक टेस्ट भी दे सकते हैं, जिसको देने के बाद आपको एक डिटेल्ड परफॉर्मेंस रिपोर्ट दी जाएगी, जिससे आप खुद को एनालाइज कर सकते हो। साथ ही साथ उस रिपोर्ट को ना आप अपने फेलो एस्पिरेंट्स के साथ भी कंपेयर करके देख सकते हो, जिससे आपको पता चल जाएगा कि आप कितने पानी में हो, वो कितने पानी में हो। मोटिवेशन अपने आप आ जाएगा जब हमें पता चलेगा कि हम कितना कम पढ़ रहे हैं, वो कितना ज्यादा पढ़ रहा है, ये देखकर, है ना मजेदार। दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हो कि Amazon Academy app one of the best app है JEE की तैयारी के लिए, क्योंकि यहां पे आपको full syllabus long term course मिल जाता है, फ्री शॉर्ट टर्म कोर्स मिल जाता है, chapter wise short term courses मिल जाते हैं, लाइव इंटरेक्टिव क्लास मिल जाती है एक्सपर्ट्स के जरिए। आपको डाउट्स आते हैं अगर, तो उसके लिए भी आपको लाइव डाउट क्लियरिंग सेशंस मिल जाते हैं। अगर आपकी कोई क्लास मिस हो गई है, आपके मिस चैप्टर्स हो गए हैं, उसके लिए भी आपका इंतजाम हुआ हुआ है। आप पास्ट लेसन्स में जाके वहां अपनी मिस्ड क्लासेस भी देख सकते हो। आपको यहाँ पे निमोनिक्स के जरिए या शॉर्टकट्स के जरिए भी सिखाया जाता है। तो दोस्तों आज ही डाउनलोड करें और अपनी जीत की तैयारी शुरू करें Amazon Academy app के साथ। Laziness is a villain generally in life, you know, if you can and people say love is also a verb. Laziness is a villain generally in life, if you can and people say Love is also a verb. दोस्तों आपने दोनों को देखा, दोनों में बहुत फर्क था, लेकिन ऐसा क्यों हुआ? I tell you what, जब हम english बोल रहे होते हैं उसमें तीन चार चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। एक होता है हमारा प्रोनाउंसिएशन, दूसरा है हमारे एक्सप्रेशन, तीसरा हमारा स्टाइल और चौथा हमारा कॉन्फिडेंस। ये सारी चीजें ही हमें अलग बना देती हैं। तभी तो हमारे सैफू भाई अलग लग रहे थे और वो दूसरी प्रजाति बिल्कुल अलग लग रही थी। तो आपको क्या करना है, जब भी आप english सीख रहे होते हो, english बोलने की कोशिश कर रहे होते हो, तो उसमें हम क्या करते हैं, हम सोचते हैं हम vocabulary ज्यादा से ज्यादा सीख लें, हम करोड़ों vocabulary सीख लेंगे तो हम अच्छे स्पीकर बन जाएंगे, जो कि हमारा मिथ होता है, गलत होता है। क्योंकि स्टडी कहती है कि जो एक एवरेज स्पीकर होता है ना, वो सिर्फ और सिर्फ दो से तीन हजार वर्ड्स ही english में बोल रहा होता है, उन्हीं को वो गोल गोल रिपीट कर रहा होता है। आप ध्यान से अब देखेंगे, गौर करेंगे, जितने भी स्पीकर्स को देखेंगे, अपने फेवरेट यूट्यूबर को देख लो, किसी सेलिब्रिटी को देख लो, वो सब क्या कर रहे होते हैं, वो उन्हीं वर्ड्स को गोल गोल घुमा घुमा के बोल रहे होते हैं, क्योंकि speaking में उसी की ही जरूरत पड़ती है। बहुत सारी vocabulary की हमें जरूरत नहीं होती है। ठीक है, तो आपको क्या करना है, आपको यह करना है, जितनी भी आपको english आती है, जितने भी वर्ड्स आप बोलना जानते हो, बोलते हो, उनके प्रोनाउंसिएशन आपको अच्छे से चेक कर लेने। गूगल पे जाओ, प्रोनाउंसिएशन को चेक करो। चलो एक बात और बता दूं आपको, जब आप जो वर्ड्स अभी बोलते हो उनका प्रोनाउंसिएशन चेक करने गूगल पे जाओगे और प्रोनाउंसिएशन चेक कर लोगे तो आपको बहुत सारे ऐसे वर्ड्स मिलेंगे जिनको आप गलत बोलते हो। आपको पता चलेगा कि अब तक तो मैं ये गलत बोल रहा था, गलत बोल रही थी, लेकिन बाद में जब आपको उसका करेक्ट प्रोनाउंसिएशन पता चल जाएगा, फिर आप उसको सुधार लोगे और फिर, फिर आप कौन सी स्टेज पे होगे, आपको पता होगा कि इसका प्रोनाउंसिएशन अब मुझे सही से आता है। इससे आपका कॉन्फिडेंस अपने आप बढ़ जाएगा, आपका स्टाइल अपने आप ही इंप्रूव हो जाएगा, आपके एक्सप्रेशंस जो हैं वो बहुत ज्यादा पॉजिटिव दिखने लगेंगे। तो सिर्फ एक काम करने से आपका पूरा स्टाइल बदल जाएगा दोस्तों। यही सेलिब्रिटीज करते हैं, उन्हें पता है कि वो जितना भी बोल रहे हैं ना, उनका प्रोनाउंसिएशन, उनका स्टाइल, कॉन्फिडेंस, वो क्योंकि एक्टर होते हैं तो कॉन्फिडेंस तो वो दिखाई दे देते हैं। आपको क्या करना है, आपको भी अपना कॉन्फिडेंस आपको इन्हांस करना है दोस्तों, और इस तरह से अपनी फ्लुएंसी को इंप्रूव कर लेना है। अब बताता हूं आगे का पॉइंट कि कैसे आप अपना प्रोनाउंसिएशन और अच्छे से इंप्रूव कर सकते हो। दोस्तों नए जमाने की नई ट्रिक लेके आया हूं सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। दोस्तों आप सब चैटिंग करते हो Instagram पे, व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे करते हो, बिल्कुल चैटिंग करो, बिल्कुल बढ़िया से चैटिंग करो, मैं आपको नहीं रोक रहा। बस आपको अपना छोटा सा पैटर्न बदलना है। क्या पैटर्न बदलना है? चैटिंग में आप टाइपिंग करते हो, अपनी उंगली को आप बड़ा कष्ट देते हो, उंगलियां दुख जाती हैं बेचारी। रात को सोने से पहले जब आप उंगलियों को देखोगे ना, उन पर निशान पड़े हुए होते हैं टाइपिंग के, दर्द कर रही होती हैं। मैं आपकी परवाह करता हूं, मैं आपसे क्या कह रहा हूं कि आप टाइपिंग करना बंद कर दो, बल्कि बोल के टाइपिंग करना शुरू करो। कैसे भैया? टेक्नोलॉजी जो हमारी है वो बहुत एडवांस हो चुकी है, आपको कुछ नहीं करना होता, बोल भी देते हो सारा टाइप हो जाता है, टाइम भी बच जाता है, जल्दी से रिप्लाई भी जाएंगे, अच्छा रिस्पॉन्स मिल जाएगा। ठीक है, तो आपको क्या करना है, आपको ना टाइपिंग स्टार्ट करनी है, टाइपिंग स्टार्ट नहीं करनी है, इनफैक्ट आपको बोलना स्टार्ट करना है। कैसे कि जब आप यहाँ पे कीबोर्ड की सेटिंग में जाते हो ना, तो एक माइक का ऑप्शन यहाँ आपको बना हुआ दिखता है, तो आप यहाँ पे गए और माइक पे क्लिक करा और जो भी आपको बोलना है आप इस तरह से बोल सकते हो।
Show me your score, मैंने ऐसे बोल दिया तो ये यहाँ पे टाइप अपने आप हो गया। इस तरह से जो भी आपको बातें करनी है वो आप english में बातें करो। मैं तो चाहता हूँ कि आप english में बातें करो, इससे आपको बोलने की प्रैक्टिस हो जाएगी। बैठे बैठे अकेले अपना आप यहाँ पे स्पीकिंग करते रहोगे। कई बार आप बोलोगे what's up, what's going on, what's happening, please show me your new clothes. इस तरह से आप बोलते रहोगे ना तो आपकी स्पीकिंग अपने आप देख रहे हो, देख रहे हो, देख रहे हो, देख रहे हो, अपने आप आपकी प्रैक्टिस होती रहेगी, english में बोलने की प्रैक्टिस होती रहेगी। जो चीज़ यहाँ पर थी ना, यहाँ पे थी, इस जगह पे, वो यहाँ पे आ जाएगी। समझ रहे हो किस तरह से आपका ये ट्रांजिशन होने वाला है। फिर क्या करना है आपको, अब आप इसमें बहुत सारी ऐसी बातें बोलोगे जहां बोलते हुए ना जब आपका टाइप होगा यहाँ पे आ जाएगा, आपको लगेगा शायद मैंने ना इसका प्रोनाउंसिएशन गलत बोला है, आ तो गया टाइप होके, आ तो गया टाइप होके, क्योंकि ऑटो डिटेक्ट का मोड भी है, थोड़ा समझदार होता है हमारा गूगल। जैसे आप टाइप करते हो ना तो वो अपने आप ही स्पेलिंग सही लिख देता है, है ना, होता है कई बार। लेकिन आपको कभी-कभी क्लिक करेगा कि मैंने गलती की है, उस गलती को सुधारने के लिए आपको गूगल पे जाना है, गूगल ट्रांसलेटर ऑन करना है और वहां पे वही बात लिख देनी है। फिर वहां एक ऑप्शन आपको दिखेगा जहां पे आप स्पीक कर सकते हो, यानी उसको सुन सकते हो जो भी लिखा हुआ है, और वहां से आपको अपना प्रोनाउंसिएशन भी क्लियर होता चला जाएगा। लेकिन इसकी शुरुआत कहां से हुई? शुरुआत तो वहीं से हुई, वहीं से जब आप टाइपिंग की जगह बोलना शुरू किया था तब आपको खटका था कि मैंने गलत बोला है शायद ये वर्ड ना, जैसे कि मैंने आर्चीव बोल दिया जबकि ये तो आर्काइव होता है, मैंने कैपेसिटी बोला, क्या ये कैपेसिटी होता है, कैपेसिटी नहीं होता। इस तरह से आपको बार बार ना वर्ड्स दिमाग में क्लिक करेंगे। उसके लिए आप गूगल ट्रांसलेटर पे जाओगे, फ्री का सौदा है, कुछ भी नहीं करना है, बैठे बैठे लेटे लेटे एकदम सुस्ताते हुए आप ये काम कर सकते हो और आपके अंदर एक ड्रामेटिक चेंजेस आ जाएंगे। और आप फिर जब चेंज आपके अंदर आ जाएगा, आपका बोलने का तरीका बदलेगा, आपका प्रोनाउंसिएशन अच्छा होगा। आप मुझे मैसेज करोगे Instagram पे जाके, है ना, करोगे कि नहीं? Instagram की आईडी है, फॉलो कर लेना। कोई भी डाउट आता है, कोई भी आपके अंदर चेंज आ रहा है, आपको लग रहा है कि हाँ मुझे बड़ा मजा आ रहा है, या कोई भी दिक्कत आती है मुझसे, आप वहां पे जुड़ सकते हैं, अपना सवाल पूछ सकते हैं। तो ये ट्रिक रही जिससे आपका प्रोनाउंसिएशन तो इंप्रूव होगा ही होगा, साथ साथ आप अकेले खुद से अपनी स्पोकन स्टार्ट कर सकते हो। थिंक इन english, english में सोचना है। मैंने YouTube पे एक वीडियो देखा है जिसमें कहा गया है कि english में सोचने से मैं एक बहुत फ्लुएंट स्पीकर बन जाऊंगा। अब मैं हर चीज़ को english में सोचना शुरू कर दूंगा, इससे मेरे अंदर कुछ ऐसी शक्तियां आ जाएंगी जिससे मुझे हर वर्ड english में समझ में आना शुरू हो जाएगा। चलो आओ शुरुआत करते हैं इसकी। ये क्या है? हम्म, हम्म, ये क्या है? ये क्या है? ये एक ट्रॉफी है? नहीं। ये एक मेडल है? नहीं। तो फिर क्या है ये? क्या है ये? दोस्तों थिंक इन english का जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत ज्यादा मिसगाइडेड है। आप लोगों को उसका मतलब ही नहीं समझ में आता, लोग आपको इसका मतलब गलत समझा देते हैं। दरअसल थिंक इन english का मतलब है कि जिन चीजों की आपको english मालूम है, जिन वर्ड्स को आप english में जानते हो कि उसकी english भी क्या होती है और उसकी हिंदी भी क्या होती है, जो भी आपकी नेटिव लैंग्वेज है वो उसमें उसका मतलब क्या होता है आप जानते हो, है ना, आपको पता है। तो उसको उस नेटिव लैंग्वेज में नहीं बोलना है, उसको आपको english में ही बोलना है। फॉर एग्जाम्पल कागज, क्या आप कागज बोलते हो? नहीं, आप हमेशा पेपर बोलते हो। चलो ये तो फिर भी कागज कभी बोल लेते होंगे। मोबाइल फोन, इसकी हिंदी क्या होती है? हमेशा मोबाइल ही बोलते हो ना। इसी तरह से ये पेन होता है, क्या होता है पेन? कभी इसको कलम बोला आपने? नहीं। सारी छोड़ो, आपने सुबह कूची की थी क्या? कूची, कूची, कूची नहीं, इट्स नॉट गुची, इट्स कूची। कूची मतलब आपका ब्रश। ब्रश को हमेशा से ब्रश बोल के आए हो, मेज आपने कभी नहीं बोला, टेबल बोला है। इसी तरह से कुर्सी नहीं बोली, चेयर बोला है। तो ये वो वर्ड्स थे जिनको आप हमेशा english में ही बोलते हो। इसी तरह से थिंक इन english का कॉन्सेप्ट भी यही है कि जिन वर्ड्स को, जिन चीजों को देखकर आपको उसकी english आती हो, आपको पता हो हाँ भाई इसकी english ये होती है, तो उनको english में ही बोलना, उनकी हिंदी भूल जाओ, भूल जाओ, भूल जाओ, भूल जाओ, बिल्कुल भूल जाओ कि उनकी हिंदी क्या होती है। उनकी सिर्फ english ही आपको अपने माइंड में रखनी है। ट्रांसलेशन का काम आपको कम कर देना है इस तरह से, ना कि ऐसा कि आप जिस चीज को देख लोगे आपको अपने आप ही उसका english आ जाएगी। अरे भाई कहां से आ जाएगी, इट्स वेरी इलॉजिकल। ठीक है, तो आपको करना क्या है, जिन वर्ड्स की आपको english मालूम है उन्हें सिर्फ और सिर्फ english में ही बोलना है, लड़का नहीं बोलना है, बॉय ही बोलना है, आपको लड़की नहीं बोलनी, गर्ल ही बोलना है। तो इस तरह से आपको अपना एनवायरनमेंट ना english वाला मेंटेन करना है, बनाना है। Guys last but not the least, आपको हमेशा ही ना फास्ट बोलना है, तेज बोलना है, तेजी से स्पीड के साथ बोलना है। गलती करोगे, बिल्कुल करोगे, तेज दौड़ने की कोशिश में गिर भी जाओगे। इसी तरह से जब हम क्रिकेट में बैटिंग कर रहे होते हैं, चौके छक्के मारने के चक्कर में आउट भी हो जाते हैं। लेकिन क्या 2020 मैच के अंदर आप टेस्ट क्रिकेट खेल सकते हो? क्या आप डिफेंड ही करते रह जाओगे? करते जाओ डिफेंड, नॉट आउट जाओगे, लेकिन मैच हार जाओगे। कुछ इसी तरह का कॉन्सेप्ट है हमारे spoken english का कॉन्सेप्ट कि अगर आपको ग्रामर अच्छी इस्तेमाल करनी है, आपको बहुत अच्छे अच्छे सेंटेंस बनाने हैं, आपको बहुत अच्छी अच्छी vocabulary का इस्तेमाल करना है, phrases का इस्तेमाल करना है, बिल्कुल करो, लेकिन स्पोकन में मत करो। वो राइटिंग में अच्छा है, वो आप कुछ लिख रहे हो, कुछ पढ़ रहे हो, उसके लिए आपके फायदेमंद है। लेकिन जब बात स्पोकन की आती है ना मेरे दोस्त, वहां पे आपकी जो स्पीकिंग की फ्लुएंसी है उसको देखा जाता है, उसको जज किया जाता है कि कितनी तेजी से आप बोल लो। तो आपको आदत ही ऐसी बनानी है कि तेज बोलूं चाहे गलत बोलूं, मिस्टेक्स कौन नहीं करता, करोगे आप भी करोगे, मैं भी करता हूं, सबने किए, नॉन नेटिव जितने भी हैं सब मिस्टेक करते हैं। लेकिन आपको मिस्टेक से घबराना नहीं है, डरना नहीं है, जितना भी बोलना है स्पीड के साथ बोलना है। स्पीड को कैसे बढ़ाया जाता है उसकी टेक्निक्स मैंने कुछ और वीडियोस में भी बता रखी हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां जाके देख लेना दोस्तों। ठीक है, तो अभी खत्म नहीं हुआ, बातें तो बहुत सारी हैं, छोटी सी वीडियो बनाने की कोशिश की थी, आपको इसमें भरपूर आपको फायदा पहुंचाने की मैंने कोशिश की है आफ्टर अ लॉन्ग टाइम। अब आपको करना क्या है, आपको मुझे यह बता देना, क्या आप एक स्पोकन का फुल फ्लेज कोर्स चाहते हो मुझसे, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट YouTube के ऊपर ही? क्या मैं कोई सीरीज लेकर आऊं आपके लिए जिसमें आपको मैं स्टेप बाय स्टेप पूरी स्पोकन की सीरीज आपको करवा दूं, स्पोकन सिखा दूं? अगर आप ऐसा चाहते हो तो ये वीडियो अपने सभी दोस्तों के साथ भर भर के शेयर कर दो, व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दो, हर जगह शेयर कर दो, फेसबुक, Instagram, हर जगह, ताकि मुझे एक संदेश मिल जाए कि आप इस तरह की एक सीरीज मुझसे बनवाना चाहते हो। अगर आप ऐसा कर देते हो, मुझे आइडिया लग ही जाएगा। कमेंट बॉक्स भर दो अपने कमेंट से, दिखा दो कि हाँ आप चाहते हो कि नहीं चाहते हो। फिर मैं आपके लिए जल्दी बिल्कुल दो तीन दिन में स्टार्ट कर दूंगा आपके लिए स्पोकन की सीरीज। बस मैं आपसे क्या चाहता हूं, आपकी मैं एक थम्स अप चाहता हूं और कुछ नहीं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और JEE की तैयारी कर रहे हैं तो Amazon Academy app को जल्दी से डाउनलोड कर लें, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा उसका, और अपनी अच्छे से तैयारी करें। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपकी डिमांड पर नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बने रहें Dear Sir के साथ।